कुबेर मुद्रा से वितिय लक्षों को परापत करना, धन स्रХ जन के लिए सुजाव और तकनीके वितिय स्थिर्ता और संध्धी की खोज में कुबेर मुद्रा जैसे प्राचीन अभ्यास को शामिल करना एक अनोखा और शक्तिशाली तरीका हो सकता है कुबेर मुद्रा जिसे धन के हिंदू देप कुबेर के नाम पर रखा गया है एक विशेश हस्त मुद्रा है जो योग और ध्यान में उपयोग की जाती है और इसे वित्य कलियान की और उर्जा को चैनल करने के लिए माना जाता है इस मुद्रा को अपने धनिक दिन चैनल करके आप अपने ध्यान को बढ़ा सकते हैं सकारात्मक उर्जा अकर्शित कर सकते हैं और अपने वित्य लक्षों को अधिक प्रभावी धंग से प्रक्ट कर सकते हैं यहां कुबेर मुद्रा की शक्ति को अपयोग करने के लिए कुछ बेवारिक, सुझाब और तक्निके दी गई हैं। हाथो की स्थिति, अपने अंगुठे, तरजिनी और मद्धिमा उंगली को मिलाएं जबके अनामी का और छोटी उंगली को हतेली में मोडें। अंगुठे, तरजिनी और मद्धिमा उंगली के सिरे हलके से स्पर्श करें। ध्यान और इंटेंशन अपनी आंके बंद करें और कुछ ग्यारी सांस लेकर खोद को केंद्रित करें। अपनी सांसों पर ध्यान केंद्रित करें और स्पष्ट इरादा स्थापित करें कि आप वित्य रूप से क्या प्राप करना चाहते हैं। कुवेर मुद्रा का अभ्यास करने के सुजाओ। कुवेर मुद्रा का अभ्यास करते समय अपने वित्य रूप से सुतंत्र हूं। रहात खुशी और समर्द्धी की भावना की कल्पना करें। स्कारात्मक पुष्टी के साथ जोड़ें। अपने अभ्यास के साथ स्कारात्मृत पुष्टी का उप्योग करें। मैं धन और समर्द्धी आकरशित कर रहा हूं। मैं वित्तिय रूप से सुतंत्र हूँ या स्मृद्ध, स्मृद्धी मुझ तक असानी से पहुंचती है। जैसे कथन आपके इरादों को और मजबूत कर सकते हैं। स्मृद्धी का जर्णल बनाएं। एक जर्णल रखें जिसमें आप अपने वित्तिय लक्ष प्रगति और कोई भी स्कारात्मत परिवत्न लिखें। या अभ्यास आपको जवाब दे रहने में और वित्तिय स्मृद्धी की और आपकी यात्रा को ट्रै करने नस्मद्ध करेगा। कुमेर मुद्रा की कोशक्तिशाली बढ़ाने की तक्निके। साबधानी और ध्यान कोबेर मुद्रा का साबधानी पूरुन ध्यान के साथ मिलाएं ताकि इसकी प्रभावशीलता बढ़ सके। अपनी सांसों पर ध्यान केंद्रित करें और अपने मन को साफ रख करें किसी भी निकारात्मक विचारों को छोड़ दें जो आपकी प्रग्ति में बादा बन सकते हैं कृतिक गता अभ्यास पहले से मजूद धन असमृद्धी के लिए कर्तिक गता की भावना विक्सित करें जिस कारात्मक मान सिकता आपके जीवन में और अधिक समृद्धी को अकर्शित करें हर दिन कुछ मिनट जिस सोचने में बिताए कि आप किस के लिए भारी है मंतर जाप अपने अभ्यास में धना कर्शित करने वाले मंतरों को शामिल करें ओम, श्रीम, घ्रीम, क्लीम, महालक्शमी नमे मंतर का अप्योग, अक्सो समृद्धी और अबंडेंस की और जाको अमंतरित करने के लिए किया जाता है विजन बोड एक विजन बोड बनाए जिसमें आप अपने वित्य लक्षों को प्रति निदित्व करने वाले चित्रों प्रतीक हो जिसमें इसे एक ऐसी जगा पर रखें जहां आप इसे प्रति दिन देख सकें और कुबेर मुद्रा का अभ्यास करते समें अपनी सफलता की कलपना करने में कुछ श्यन बिताए अनर्जी क्लीनिंग नेमित रूप से अपने रहनी की जगा को नकारात्मक उर्जा और अभ्यवस्ता से उसको सही करें प्रभावी डंग से प्रबंदित करने के लिए एक बज़ट बनाए और उसका पालन करें अपनी आय और खर्चा को ट्रैक रखें ताकि आप अपने साधनों की बीतर रह सकें बच्चत और निवेश अपनी आयका एक हिसा नीमत रूप से बच्चत करने के आदर डालें संपतियों में निवेश करने पर विचार करने जो समय के साथ भढ़ती हैं ताकि वेल्थ का निर्मान हो सके कर्ज परबंदन उच व्याज वाले कर्जों को जल्द से चुकाने पर ध्यान दे अपने कर्जों को विवस्ति रूप से निप्टाने के लिए जोजना बनाए शिक्षा और कौशल विकास अपनी वित्य साक्षरता और कौशल को लगता सुधारे कारे शालाओं में भाग ले किताब पड़े और सुचित निर्ने लेने के लिए वित्य विश्य शुगों से इसलाह ले कौबेर मुद्रा की मद्द से वित्य लक्षों का प्राप्त करना एक समरग समगर द्रिश्टी कौन है जो प्राचीन ग्यान को आधुनिक वित्य रन नितियों के साथ जोड़ता है एक शक्ति शाली मुद्रा का नीमेत अभ्यास करके सपश्ट इरादे स्थापित करके और बेवारी वित्य करदों को शामिल करने हाप वेल्थ और अबंडेंस की और एक मार गुना सकते हैं याद रखे वित्य स्मृद्धी की यात्रा स्कारात्मक उर्जा, स्कारात्मक माइंडसेट और अनुशाशित वित्य आद्धों का संजोजन है कुबेर मुद्रा की शक्ति को अपनाए और अपने वित्य सपनों को प्राप्त करने के लिए सक्रिय कदम उठाए Thank you